इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट के बाद Shreyas Iyer को Team India से पीठ दर्द की वजह से टीम से ड्रॉप कर दिया गया था। इसके बाद अय्यर Ranji Trophy के क्वार्टर फाइनल में भी खेलने नहीं उतरे। राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी के प्रमुख नितिन पटेल ने BCCI और राष्ट्रीय चयनकर्ताओं को एक ईमेल में कहा कि अय्यर फिट थे, फिर भी Ranji Trophy में नहीं खेले। BCCI ने टीम से बाहर चल रहे सभी खिलाड़ियों को रणजी में खेलने को कहा। इसी बीच खबर आई कि BCCI ऐसे नियम लाने वाली है कि जो खिलाड़ी घरेलू क्रिकेट खेलेंगे उन्हीं को आईपीएल में खेलने दिया जाएगा। ये भी कहा जा रहा है कि BCCI Shreyas Iyer और Ishan Kishan के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की तैयारी में है। अगर हालात ऐसे ही रहे तो दोनों ही खिलाड़ियों का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट भी खत्म किया जा सकता है। दोनों खिलाड़ियों के खिलाफ यह कदम इसलिए उठाया जा सकता है क्योंकि इन दोनों ने Ranji Trophy टूर्नामेंट में हिस्सा नहीं लिया। BCCI की इस धमकी के बाद अब खबर यह है कि Shreyas Iyer ने Mumbai Cricket एसोसिएशन को बता दिया है कि वो पूरी तरह से फिट है और मुंबई के Ranji Trophy सेमीफाइनल मैच के लिए उपलब्ध है।